हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tejas madaan पर। आज हम बनाएंगे रसगुल्ले। रसगुल्ले घर पर बनाना बहुत आसान है। हम मार्केट से जब रसगुल्ले लाते हैं तो रसगुल्लों की चाशनी बच जाती है। हम इस बची हुई चाशनी के बनाएंगे रसगुल्ले। सबसे पहले हम लेंगे चाशनी, जो कि रसगुल्ले निकाल लेने के बाद बच गई है। यहाँ पर हाफ हाफ दो टिन है मेरे पास चाशनी के, दोनों को मैंने मिक्स कर दिया है। ये रसगुल्लों की चाशनी है। अब हम इसे करेंगे गरम। इसमें डालेंगे लगभग वन फोर्थ गिलास पानी और हम इसे उबालेंगे। तब तक हम लेंगे घर पर बना हुआ पनीर। पनीर को हमें कपड़े में बांध कर टांगना है, जिससे इसमें से सारा पानी निकल जाए। अब हम अपनी हथेलियों से इस तरह से पनीर को अच्छी तरह से मसलेंगे। पनीर को हमें चिकना होने तक मसलना है। थोड़ा जोर लगाकर हमें इसे मसलना है। लगभग पाँच से सात मिनट तक इसी तरह हथेलियों से हमें इसे मसलते रहना है। लगातार मसलते रहने से पनीर जो है वो क्रीमी हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। पहले ये पनीर दानेदार था। इस प्रोसेस को हमें पाँच से सात मिनट तक करना है और इसमें से हल्का हल्का घी अलग होने लग जाएगा। अब हम लेंगे कॉर्नफ्लावर दो चम्मच, लगभग एक कटोरी ये घर पर बना हुआ पनीर था। इसमें दो चम्मच हम डाल रहे हैं कॉर्नफ्लावर के और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसे आटे की तरह हम गूंथ लेंगे। रसगुल्लों के लिए हमारा मिश्रण तैयार हो चुका है। अब हम इस मिश्रण में से बिल्कुल थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और उसकी छोटी सी गोली बना लेंगे। चेक करने के लिए कि हमारा जो रसगुल्लों का मिश्रण है वो सही बना है या नहीं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इसकी गोली बनी है। अब हम उबलती हुई चाशनी जो कि हमने उबलने के लिए रखी थी उसमें इस गोली को डालेंगे और देखेंगे कि गोली टूट तो नहीं रही है। अगर गोली टूटती है तो मतलब हमारा जो पनीर का मिश्रण है वो अच्छी तरह से चिकना नहीं हुआ है, हमें इसे और मसलने की ज़रूरत है। अगर गोली बिना टूटे बाहर निकलती है तो मतलब हमारा मिश्रण बिल्कुल परफेक्ट बना है। पनीर और कॉर्नफ्लावर के मिश्रण से हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। चाशनी हमारी उबल रही है। अब इस उबलती चाशनी में हम डालेंगे पनीर के बॉल्स।
चाशनी हमारी उबलती रहनी चाहिए। एक एक करके सब बॉल्स हम चाशनी में डाल देंगे। बॉल्स हमें ज़्यादा बड़ी साइज़ की नहीं बनानी, क्योंकि जब ये उबलेंगी बॉल्स तो साइज़ में बड़ी होंगी तो रसगुल्ले हमारे ज़्यादा बड़े साइज़ के बन जाएँगे। हमें इनका साइज़ मीडियम ही रखना है। जब सारी बॉल्स को हम चाशनी में डाल देंगे तो अब हम बर्तन को ढक देंगे। ढकने के बाद 10 मिनट तक चाशनी में रसगुल्लों को हमें उबलने देना है। 10 मिनट बाद हम ढक्कन हटा कर देखेंगे तो रसगुल्लों का साइज़ थोड़ा बड़ा हो गया होगा। अब हम रसगुल्लों को पलट देंगे और अगेन इसे ढक देंगे। पाँच मिनट तक और पकाएँगे। आप देख सकते हैं रसगुल्ले बनकर तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जब रसगुल्ले ठंडे हो जाएँगे तो समझिए ये खाने के लिए तैयार हैं। इन्हें हम बर्तन में निकाल कर फ्रिज में रखेंगे। ठंडे ठंडे रसगुल्ले खाने के लिए तैयार हैं। आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। आप देख सकते हैं कितने अच्छे रसगुल्ले बने हैं। खाने में तो ये टेस्टी हैं ही। अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं जालीदार रसगुल्ले हैं, ये स्पंजी बने हैं, चाशनी इनके अंदर तक चली गई है। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.